Mechanics की आज की क्लास में हम लोग अपना अगला टॉपिक जो लीवर के एप्लीकेशन चल रहे थे उसको पढ़ेंगे। लीवर के एप्लीकेशन में अब तक आप लोगों ने सॉरी Moment के एप्लीकेशन है, Moment के एप्लीकेशन में आप तो लीवर हम लोगों ने देखा था। अगर मैं आपको थोड़ा सा याद दिला दूं तो Moment का एप्लीकेशन चल रहा था कि एप्लीकेशन कौन कौन से हैं, उसके प्रिंसिपल वगैरह पढ़ लिए थे। उसके बाद हम लोग बात कर रहे थे कि भाई लीवर है, लीवर कई टाइप के हो सकते हैं जिसमें compound lever, bell crank lever और सिंपल लीवर। सिंपल लीवर के तीन क्लास थे वो मैं बता चुका था आप लोगों को। और उसके बाद तीनों लीवर के बारे में बताने के बाद एक दो छोटा छोटा न्यूमेरिकल भी मैंने आपको बताया था सिंपल लीवर पर। अब हम लोग बात करेंगे बेल क्रैंक और compound Lever पे। जब लीवर खत्म हो जाएगा तो फिर पहिया है यानी व्हील है, steel yard है और उसके बाद आपका safety valve है, इन सब पर बात किया जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग एक सिंपल बात करते हैं कि बेल क्रैंक लीवर क्या होता है। तो ये आपके ये आपका सिलेबस वाला पॉइंट है। देखिए एक बार मैं आपको फिर से दिखा दूं, हमेशा दिखा के ही बताया हूँ। ये Moment वाला टॉपिक आपका चल रहा है। यहाँ पे principle of moment and its application में लीवर सिंपल एंड सिंपल पूरा हो चुका लीवर। अब हम लोग आज compound पढ़ेंगे, इसमें compound का ही एक रूप है बेल क्रैंक। उसके बाद आज वाले टॉपिक में ये कवर नहीं होगा, ये अगले लेक्चर में होगा। steel yard, safety valve और ये reaction एट सपोर्ट वाला तो मैं करा चुका हूँ आपको। बीम का reaction निकालना मैं पिछले वीडियो में भी बताया हूँ। एक इसी पर बीम पर इंक्लाइंड लोड लगा था, उस पर न्यूमेरिकल मैंने अभी पिछले वीडियो में लगवाया है, लास्ट न्यूमेरिकल है। यानी ये दो टॉप steel wall और safety valve ये चलेंगे अगले वीडियो में। आज हम लोग compound वाले को और compound के ही जितने रूप हैं उनको खत्म कर लेंगे। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम लोग जो बात करने वाले हैं इसकी, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा जरा। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग लीवर में बात करेंगे बेल क्रैंक लीवर की। ठीक है ना, यानी बेल क्रैंक लीवर क्या होता है, बेल क्रैंक लीवर ये क्या होता है इसके बारे में बात कर लेते हैं। ठीक है ना, क्या होता है, <coughs> एक सेकंड, क्या होता है ये बेल क्रैंक लीवर। तो एक चीज जान लीजिएगा बहुत सिंपल तरीके से, ये क्या होता है मैं आपको दिखा देता हूँ। मान लीजिए एक ऐसा शेप हमने लिया इस तरीके से, ठीक है ना, फिर एक ऐसा यहाँ से शेप हमने ले लिया कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से मैंने शेप लिया यहाँ पे, ठीक है। और इनके सिरों पर इस टाइप से दो दो छड़ों को असल में आपस में जोड़ा गया है। ये दो छड़े हैं जिनको आपस में क्या किया गया है, जोड़ा गया है। ठीक है, एक इधर मैं लगा दूं ऐसे, और सेम जो है एक हम लोग यहाँ लगा देते हैं इस टाइप से। और यहाँ पर एक फलक्रम भी लगा हुआ है, एक फलक्रम भी लगा हुआ है यहाँ पे इस टाइप से, जिसके अबाउट ये पूरा लीवर जो है वो रोटेट कर सकता है, ठीक है ना। इस टाइप से कुछ दिखने वाला एक छड़ होता है जिसमें, जिसमें आप ध्यान देंगे तो यहाँ से ये इसका एक्सिस है, इस टाइप से इसका एक्सिस यहाँ तक, और इधर से ये इसका एक्सिस। एक्सिस का सेंस बस इतना है, ये एक जो बेल क्रैंक लीवर होता है, इसको मैं इंग्लिश में अगर डिफाइन कर दूं ना, अगर मैं इसको इंग्लिश में डिफाइन कर दूं कि ये क्या होता है और हिंदी में भी बता दूं जरा, तो असल में मैं कह सकता हूं कि the lever in which two arms of the levers are inclined to each other at any angle, यानी मैं लिख सकता हूं the lever, the lever, lever in which, in which two arms, यानी दो भुजाएं हैं, टू आर्म्स यानी दो भुजाएं, एक लीवर जिसमें दो भुजाएं, two arms of the lever, of the lever are, are inclined, inclined at any angle, यानी इसकी दो भुजाएं किसी भी कोण पर क्या होती हैं, ऐसे झुकी होती हैं। जनरली देखो ये 90 डिग्री रखा जाता है, उसके अपने लाभ है, लेकिन किसी भी एंगल पर हो सकती हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर मैं बोल रहा हूं कि दो, दो एक, एक ऐसा लीवर, बेल क्रैंक लीवर क्या होता है, the lever in which two arms of the lever are inclined at any angle, मतलब इसकी दो भुजाएं एक दूसरे से किसी एंगल पर क्या होती हैं, इंक्लाइंड करके बनाई जाती है, ठीक है ना। The arm of bell crank levers are unequal, यानी जनरली ये दोनों आर्म्स अक्सर अलग-अलग साइज की होती हैं। Generally, generally arms, arms of the lever, arms of the lever, lever are kept, are kept unequal, यानी इनकी जो आर्म्स हैं यानी भुजाएं हैं जनरली अनइक्वल रखी जाती हैं, यानी एक छोटी और एक बड़ी होती है। इनको हम लोग कहते हैं ना कि it can rotate and, and these, these arms, arms can rotate, rotate about fulcrum. मन, मन में ये सवाल आ रहा होगा कि क्या इसमें ऐसा है कि इसको अलग से, ये है इसका फलक्रम। अगर आप इस पर लिखें, यहाँ पे मैं लिखा हूं यहाँ पे आलंब यानी फलक्रम इसका। इस पर यदि आप ऐसे लोड लगाएंगे इस तरीके से, यहां पर इसका प्रयास P लगाएंगे तो यहां पर लगा हुआ लोड ऑटोमेटिकली उठ जाएगा। अगर यहां पर लोड W हो, आप इसको पकड़ के ऐसे खींचिए तो वहां लगा लोड अपने आप उठ जाएगा। मैंने इसको हिंदी में क्या बोला, एक ऐसा लीवर जिसमें लीवर की दो भुजाएं एक दूसरे से किसी एंगल पर इंक्लाइंड करके बनाई जाती हैं। इसमें एक भुजा अक्सर दूसरी भुजा से छोटी रखी जाती है और ये दोनों ही भुजाएं अपने फलक्रम के परितः रोटेट कर सकती हैं, यानी घूम सकती हैं। तो इंग्लिश में लिख दिया, हिंदी में बोल दिया, किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कभी-कभी भाषा अलग हो जाती है, उससे कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, ठीक है ना। मैंने जो यहाँ लिखा उसको अभी अभी मैंने पूरा डिफाइन किया। एक क्या फायदा होगा इससे, ये असल में ना उस लीवर से थोड़ा ज्यादा इफेक्टिव होता है इसको ऐसे किसी लोड को उठाना। और एक चीज और ध्यान रखिएगा, बेल क्रैंक लीवर जब ऐसे दिया गया हो तो इससे उठाते समय लोड कैसे लगाया जाए। ये, ये लोड मतलब आप ऐसे नीचे पकड़ के खींचेंगे या ऐसे सामने पकड़ के खींचेंगे या ऊपर पकड़ के खींचेंगे, ये भी बहुत निर्भर करता है, इसकी इफिशियंसी इससे घटती बढ़ती रहती है। इसमें क्या होगा ना कि अगर मैं इनको बना दूं, सपोज कर लीजिए मैंने बोला कि ये पॉइंट क्या है, ए है, ये पॉइंट यहाँ पर क्या है, बी है, और ये पॉइंट सी है। तो यहाँ पर इस लीवर में according to the diagram, according to the diagram मैं ऐसा कह सकता हूं कि यहाँ पे जो ए बी है उसको कहेंगे आयास भुजा और बी सी को कहेंगे भार भुजा। यानी ए बी जो है यहाँ पे वो है आपका एफर्ट आर्म, एफर्ट आर्म, और जो बी सी है यहाँ पे उसको कहेंगे हम लोग बी से सी तक को क्या बोलेंगे हम, लोड आर्म या weight arm, weight arm. Clear है ना। यानी यहाँ पे आपको ए बी और बी सी दोनों क्या क्या है वो पता चल गया, ठीक है। इससे बहुत ज्यादा ऐसा नहीं कि, अ, लिखने को आ जाए, मुश्किल है, लेकिन अगर आ गया तो आप समझा दीजिएगा। टिप्पणी लिखने के लिए मान लीजिए आ गया कि बेल क्रैंक लीवर क्या समझाइए, तो ये डायग्राम बनाना है आपको और बताना है कि क्या होता है ये और उसमें कौन क्या है। एफ क्या है यहाँ पे, एफ क्या है, फलक्रम है, यानी एफ इसका क्या है, फलक्रम है। दैट मीन्स एफ के ही अबाउट ये पूरा लीवर रोटेट करेगा। बात समझ में आ रही ना। तो ये सिंपल सा आपको बोला गया कि भाई हाँ ये होता है, ऐसे होता है, ठीक है। अब अगर हम लोग इसको देखें इसको कि भाई इससे जुड़ा हुआ क्या हम लोगों से क्वेश्चन सर पूछ सकता है। अच्छा, इसमें अगर ये सीधी रॉड रही होती, आलम लगाना होता तो थोड़ा एक स्टेबिलिटी नहीं थी। अगर मान लो कोई चीज जमीन पे पड़ी हुई है तो एक आप, मैंने जब पीछे एग्जांपल दिया तो मैंने बोला था उठाना है तो कोई ईंट वगैरह रख के पैर से ऐसे चढ़ जाओ। इसमें देख रहे हो कितना आसान है, मतलब सीधे इसी को लगाओ किसी चीज के नीचे और ऐसे खींचो, अपने आप ही वो चीज उठ जाएगी। तो ये थोड़ा ना अच्छा काम करेगा किसके कंपेयर में, उस जो सीधी छड़ के कंपेयर में। सीधी छड़ में फलक्रम आपको क्रिएट करना पड़ता है, इसमें फलक्रम अपने आप मिल जाता है। आप इमेजिन करिए कि आपको, मैं ऐसे ऐसे एग्जांपल देता हूं जो आप रिलेट कर पाए। आपके घर में कोई भारी चीज है जिसको उठाना है, तो बताइए सीधी छड़ को ऐसे लगाएंगे तो नीचे ईंट वगैरह रख करके या कोई ऐसी चीज, तब उठाएंगे तब उठेगा। इसमें क्या करेंगे, ऐसे पकड़े जाके लगाए, खींच दी, उठ जाएगा। बड़ा आसान होगा। कार बार उठाना रहे तो कितना आसान है इससे। जो गाड़ी उड़ी खराब हो गई आपकी, उसको उठाना रहे, कहेंगे सर इतना भी हल्का नहीं है, मैं कहूंगा कर सकते हैं, इसका एक उपाय है। इस भुजा को और बड़ी कर दीजिए, खूब ऊंचा कर दीजिए और इस वाले को छोटा करके ऐसे नीचे लगाइए और इसकी खूब लंबाई, जैसे नीचे जमीन पर इसको रख दीजिए और इसको इसको कार के नीचे लगाइए, इस आर्म को खूब बड़ा बना लीजिए, लंबा कर लीजिए और उसके बाद आराम से खींचिए, ये अपने आप खींच जाएगा। मतलब ये अच्छा, ये रिजिड होना चाहिए, ध्यान रहे कि मुड़ गया तब तो बात खराब हो जाएगी। ये जिस पदार्थ का बना है वो काफी रिजिड होना चाहिए, ठीक है। तो बेल क्रैंक लीवर एक सिंपल लीवर की कंपेयर में बड़ा अच्छा होता है, इसका जो लाभ होता है हम लोग को अच्छा मिल पाता है। तो बाकी फार्मूले वगैरह इसके भी वही हैं, इसका भी क्या है, अरे प्रयास गुणे प्रयास भुजा और भार गुणे भार भुजा, ये किसी भी लीवर के लिए लागू फार्मूला है, ये फार्मूला किसी भी लीवर के लिए लागू है, बस उसका रूप रंग बदलेगा इस फार्मूले का और कुछ नहीं बदलेगा। मैकेनिकल एडवांटेज भी उसका वही होगा कि P बाई डब्ल्यू या फिर इसको कहें कि A B by B C, ये दोनों फिक्स चीजें हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है इसका मैकेनिकल एडवांटेज क्या होगा, ठीक है ना। अब इससे जुड़ा हुआ सिंपल एक क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर लिखा गया है, अगर आप देख पा रहे हो तो बोला गया है कि चित्र में एक बेल क्रैंक लीवर में ए पर 150 किलोन्यूटन का बल लगाकर, ए पर 150 किलोन्यूटन का बल लगाकर बी पर डब्ल्यू भार उठाया जाता है। यह लीवर एफ पर हिंज द्वारा लगा है, यानी एफ पर फलक्रम है, हिंज लगा हुआ है। कह कि यदि आलंब से आ, लिखा है यदि आलंब एफ से ए पर बल की भुजा की लंब दूरी 6 सेंटीमीटर हो, यानी ये केवल 6 सेंटीमीटर की दूरी है, एफ से ए की जो लंब दूरी है वो 6 सेंटीमीटर हो, भार की भुजा की लंब दूरी 4 सेंटीमीटर हो तो डब्ल्यू बताइए। अच्छा एक चीज मजेदार बात देखियो तुम ध्यान समझना, हमेशा इस चीज को ध्यान रखना कि ये दूरी आपकी यहां से यहां 6 सेंटीमीटर है। तुम जब इससे लगा के किसी चीज को उठा रहे हो तो तुम इस पर परपेंडिकुलर लोड लगा रहे हो। एक चीज मैं तुमको नहीं समझाया, मैं पहले समझा दे रहा हूं इसको।
पहले इसको समझा दे रहा हूं। ऐसे में अगर तुम समझो कि इसका तुम यदि अधिकतम लाभ उठाना चाहते हो, इस लीवर का, इस लीवर का तुम चाहते हो मैं अधिकतम लाभ उठाऊं, तो एक चीज का ध्यान रखना, लोड हमेशा ये जो भुजा है ना उसके परपेंडिकुलर लगाना। मैं बता रहा हूं क्यों। अगर तुम लोड को ऐसे लगाए किसी एंगल पे तो देखो क्या दिक्कत होगी। तुम सोच रहे हो ऐसे पकड़ के ऐसे खींच लेंगे और आसान रहेगा, नहीं। तब जानते हो क्या होगा, तब तुम नोटिस करोगे कि तुम्हारी ये जो आयास भुजा है ना वो असल में देखो moment क्या होता है, अगर तुम नोटिस करोगे तो पाओगे moment क्या होता है। तो moment क्या होता है तुम यहां पर ध्यान देना जरा। Moment होता है भाई बल और बल, जो भी बल लगा है उससे फलक्रम की लंबवत दूरी होती है। यानी तुम सोच रहे होगे कि मैं P उधर न लगा के इधर लगा दूं, बेटा जब P तुम यहां नीचे लगाओगे ना तो ये इसका लाइन ऑफ एक्शन है, और तुम पाओगे कि अब तुम्हारी लंबवत दूरी इस फलक्रम से घट चुकी है। अगर तुम नहीं पा रहे हो तो मैं दिखा दूं, लंबवत दूरी घट चुकी है। देख लो पहले की तुलना में, पहले जितनी थी ए बी थी पहले लंबवत दूरी, अब ये P जा रहा था तो इससे लंबवत दूरी तुम कहीं भी नापो तो यही मिलेगा। तो अगर सर तो P को थोड़ा ऊपर करके लगाएं, और मैं कहूंगा लगा के देखो, अगर तुम P को जरा सा ऊपर किए तो फिर इससे लंबवत दूरी तुम सोच रहे थे अब तो P sir और इससे दूर नहीं, फिर तुमने लंबवत दूरी को क्या कर दिया, यहां पर नोटिस करोगे तो पाओगे कि तुमने लाइन ऑफ एक्शन से दूरी लिया जाता है, फिर तुमने दूरी को कम कर दिया। यानी कोशिश तुम्हारी हमेशा एक चीज का ध्यान रखना, P को तुम एक बार यहां लगा के देखे ऐसे, तब भी लाइन ऑफ एक्शन फलक्रम से पास हो गया। एक बार P को तुमने नीचे यहां पर लगाया, फिर लाइन ऑफ एक्शन फलक्रम से पास हो गया। P को तुम यदि यदि किसी भी स्थिति में यहीं लगाओगे, इससे इससे परपेंडिकुलर लगाओगे तो तुम कहीं भी देखो यही लंबवत दूरी है और यही सबसे अधिक आयास भुजा, और जितनी आयास भुजा जितनी बड़ी मिलती है उतना ही कम एफर्ट में लीवर काम करता है। तो हमेशा याद रखना कि बेल क्रैंक लीवर में ये सब बातें किताब में तुम्हें लिखी हुई नहीं मिलेंगी, ये मुझी से सुनने को मिलेगा या फिर कोई भी टीचर जो अच्छा पढ़ाता है वो बता लेगा। मैं बस इतना कहता हूं कि जब इस लीवर से कुछ उठाना तो नीचे खींचने का प्रयास मत करना, ऊपर खींचने का प्रयास मत करना, सीधा, क्योंकि जब तुम सीधा पी लगाओगे तो पी तुम एक moment लगा रहे हो, उठाने के लिए तुम एक moment लगा रहे हो, और moment होता है बल गुणे बल की क्रिया रेखा से लंबवत दूरी।
बल की क्रिया रेखा से लंबवत दूरी। अब तुम्हारी क्रिया रेखा जब जा, देखो अगर force यहाँ लगाओगे तो लंबवत दूरी तो ये है नहीं इसकी, तो लंबवत का मतलब 90 डिग्री का एंगल बने, तो तुम कहोगे कि यार ऐसे घुमाए यहाँ आके 90 डिग्री बना, कम हो गया सर ये तो, अब तो इस पर और ज्यादा बल लगाना पड़ेगा उठाने के लिए। यानी क्योंकि देखो उठाने के लिए एक Moment की जरूरत है एम की, इसको उठाने के लिए एक Moment एम की जरूरत है। उस स्थिति में एम की जरूरत पड़ने पर इस स्थिति में एक चीज होता है पी आयास, एक गुणे आयास भुजा, यही तुमको लगानी पड़ेगी। अब यदि तुम एफर्ट आर्म को, एफर्ट आर्म को यदि तुम छोटा किए तो पी ज्यादा करना पड़ जाएगा, क्योंकि एम है फिक्स, एम क्या है फिक्स है, तो तुम यदि इसको छोटा किए तो ये बढ़ाना पड़ जाएगा। इसलिए पहले कोशिश करो ये ज्यादा से ज्यादा मिले। एफर्ट आर्म सबसे ज्यादा तभी मिलेगा जब तुम बल को इस एफर्ट आर्म के ठीक लंबवत लगाओगे। क्या मेरी इतनी सी बात तुमको समझ में आई? समझ में आया कि नहीं? तो हमेशा जब भी <coughs> किसी भी लीवर का प्रयोग करें, पहली बात ये ध्यान दें कि फलक्रम से लंबवत दूरी चाहिए होती है, ठीक है। तो बेल क्रैंक के बारे में नहीं था, ये पूरी बात थी। अब मैं बात करता हूं कि ये क्वेश्चन जो हमसे कह रहा था उसके बारे में, इसमें ध्यान रखना। क्या इसमें कह रहा है कि P लगा, देखो ये लंबवत लगा है, ये गया है एकदम 90 डिग्री पे लगा है, यानी मैक्सिमम आउटपुट हम लोग निकालेंगे। जबकि जो लोड लगा है ना, वो देख रहे हो लोड जो लगा है वो यहाँ W नीचे काम कर रहा है। अब तुम कहोगे सर ये वाली लंबाई, ये वाली लंबाई तो ज्यादा है, मैं कहूंगा उससे मतलब ही नहीं है। हम कहेंगे ये भार या कोई लोड दूसरा है, उसकी क्रिया रेखा ये है लोड की, तो हम फलक्रम से उसकी लंबवत दूरी देखेंगे जो कि चार सेंटीमीटर है। लिखा है यहाँ पे देखो, चित्र में प्रदर्शित एक बेल क्रैंक लीवर में ए पर 150 न्यूटन का बल लगाकर बी पर W भार उठाया जाता है। यह लीवर F पर हिंज द्वारा लगा है, यानी हिंज का मतलब पिन, हिंज कहें या पिन कहें। लीवर F पर हिंज है। यदि आलंब F से, आलंब F मतलब जो फलक्रम है F से बल की भुजा की लंब दूरी, यानी जो बल का, बल की साइड है, यानी आलंब F, फलक्रम F से जो ये force का लाइन ऑफ एक्शन है उसकी दूरी 6 सेंटीमीटर, और भार की भुजा, भार भुजा का मतलब होता है, भार भुजा का मतलब लोड आर्म, भार की भुजा की लंब दूरी, यानी हमने बोला F, F की, F से, F से A पर भी दूरी दिया है 6, और F से ही बोला है भार भुजा की लंब दूरी। F से भार भुजा, ये भार भुजा है, ये लोड है, तो लोड के लाइन ऑफ एक्शन से इसकी लंब दूरी जो है ना वो 4 सेंटीमीटर हो, तो W बताइए कितना उठा सकते हैं हम लोग। आसान है यार, कैसे करेंगे, यानी P इंटू करेंगे ए एफ, यानी A से F तक का बराबर होगा W इंटू ये दूरी है। अगर मान लो ये 4 सेंटीमीटर है तो जो भी मान लो इस दूरी को तुमने D मान लिया, डब्ल्यू डी, यानी यहां से हम लोग W is equal to निकालेंगे तो P into A F by D, यानी हम लोग P का वैल्यू कितना रख दें, 150 किलो न्यूटन का लोड लगा है न्यूटन का, आई इंटू ए एफ का दूरी है 6 और बटा डी है 4, 6 बटा 4 यानी तीन बटा दो, ये आ रहा है डेढ़ गुना इसका, यानी 150 का डेढ़ गुना कितना होता है 225 न्यूटन का लोड हम लोग आराम से क्या कर सकते हैं, उठा सकते हैं इस बेल क्रैंक लीवर द्वारा। इसी तरीके से और भी देख लेते हैं, कौन सी बड़ी बात है। चलिए यहाँ पर एक और क्वेश्चन आया बेल क्रैंक लीवर का, कह रहे एक बेल क्रैंक लीवर की भुजाएं परस्पर 90 डिग्री पे हैं। चलो भाई ये दोनों साइड्स एक दूसरे से 90 डिग्री तथा 20 और 16 सेंटीमीटर लंबी हैं, एक 20 है और एक 16 है, तो एक एक को 20 बोला है एक को 16, तो ये वाली मान लेते हैं ये वाली 20 है ये वाली 16 है। चित्र के अनुसार, यानी हम अपने से नहीं मानेंगे, वो चित्र में दिखा दिया। यदि नहीं बोला होता तो बोलता कि आयास वाली भुजा इतनी और भार वाली इतनी, यानी एफर्ट आर्म और लोड आर्म। बोला है कि तथा 20 और 16 सेंटीमीटर लंबी, कौन सी कितनी है ये नहीं बोला, लेकिन चित्र बना दिया है तो चित्र हमको बना बनाया मिला है। अगर नहीं बना बनाया मिलता तब कंफ्यूजन हो जाती कि किसको 16 माने किसको 20। बोला चित्र 3.35 के अनुसार यदि एक भुजा पर 250 न्यूटन का भार लटकाया जाए तो दूसरी भुजा के सिरे पर उससे 30 मीटर पर लगी एक छड़ में कितना बल उपजेगा, लीवर का भार नगण्य मानिए, लीवर का कोई अपना भार मत मानिए। एक भुजा पर 250 न्यूटन का भार लटकाया गया तो यहां पर अब लीवर लगा है और यहाँ देखिए एक छड़ निकली हुई है, बोला इस छड़ में कितना बल आएगा, यानी ये P की वैल्यू पूछ रहा है कि P आखिर छड़ में बल कैसे आएगा। ये लीवर किसी छड़ से कनेक्टेड है, जब ये लोड नीचे जाएगा तो ये लीवर इसी पर ऐसे रोटेट करेगी, तो इस जो छड़ जुड़ी हुई है ये ऐसे घूमेगी तो इसको इसमें तनाव ला देगी, यानी इस छड़ में एक तरीके का टेंसाइल force आएगा, इसमें एक तरीके का क्या आएगा, टेंसाइल force आएगा। इस टेंसाइल force के प्रभाव में, अच्छा अब वो छड़ कितने डिग्री पर है, 30 डिग्री पर झुकी है, ध्यान रखिएगा। कहेंगे सर बल तो इसमें P आएगा, सपोज कर लिया, माना, सॉल्यूशन में हमने क्या किया, सॉल्यूशन में हमने माना, यहां पर हिंदी में भी लिख रहा हूं इंग्लिश में बोलूंगा, माना माना छड़ में छड़ में छड़ में बल P न्यूटन आएगा, ऐसा माना हमने, ऐसा हमने माना कि P न्यूटन आएगा। तो P कितनी डिग्री पर है, छड़ 30 डिग्री पर है, यानी तो अगर जब P नीचे लगेगा तो भाई 30 डिग्री पर यदि ऐसे है तो कहेंगे सर इसकी लंबवत दूरी यहां से कितनी होगी, तो मैं कहूंगा यहाँ पे कि यार ये दूरी जानने के लिए देखो ये है 16 ये हमको नहीं मालूम है। और यहाँ से यहाँ तक की ये वाला भी दूरी हमको कुछ खास मालूम नहीं है, बस हमको ये मालूम है कि ये एंगल 90 डिग्री, ये एंगल कितना है 90 डिग्री है। लेकिन ये 30 डिग्री तो मालूम है, जब ये 30 है और ये नहीं पता है लेकिन ये पता है, अगर ये देखोगे यहाँ से यहाँ तक इस ट्रायंगल में ये है 16, ये नहीं पता है लेकिन ये एंगल पता है कि ये वाला ये 30 डिग्री है दोनों के बीच में। तो इसलिए इसलिए हमने लिखा पहली बात, इसलिए हमने माना कि पी न्यूटन आएगा, तो चलो पहले बात हम लोग देखते हैं कि चित्र के अनुसार यहाँ लिख देंगे अकॉर्डिंग टू द डायग्राम, यानी चित्र के अनुसार, चित्र के अनुसार यानी अकॉर्डिंग टू द डायग्राम क्या लिखे हम लोग। इन दोनों में संबंध कौन बताता है, ये लंब है, ये आधार है, ये कर्ण है, यानी ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है, ये हाइपोटेनस है। तो हम लोग कहेंगे कि ये बेस और हाइपोटेनस में रिलेशन, यानी हम लोग सॉरी परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस, साइन 30 डिग्री यदि हम लोग ले लें तो हम लोग लिख सकते हैं ये N F distance, N F by वो क्या है 16, यानी N F is equal to जो हो जाएगा वो 16 sine 30 degree which is equal to 8 centimetre. Sine 30 का वैल्यू एक बटा दो होता है, साइन 30 का वैल्यू एक बटा दो होता है, तो यहां से एन एफ की वैल्यू 8 सेंटीमीटर आ गई। यानी अब जो P लग रहा है, P, P जो है वो इस फलक्रम से 8 सेंटीमीटर की दूरी पर लग रहा है। W इस फलक्रम से चूंकि परपेंडिकुलर ऑलरेडी है तो ये 20 सेंटीमीटर पर लग रहा है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग बहुत सरल तरीके से, हाँ बहुत सरल तरीके से अब हम लोग क्या करेंगे, लिखेंगे इसलिए, इसलिए P गुणा कितना 8 सेंटीमीटर बराबर होगा W गुणा 20 सेंटीमीटर। तो भाई W कितना हो जाएगा, नीचे भेजो P गुणा आठ बटा बीस, यानी P का वैल्यू कितना हम लोगों ने, सॉरी हमको W पता है यार, P निकालना, सॉरी यहां से P निकालना है, तो P बराबर क्या हो जाएगा, कितना छड़ आएगा, तो लिखेंगे W गुणा बीस अब बटा ये नीचे आ जाएगा आठ, यानी बीस बटा आठ ढाई आ जाएगा, दो दशमलव पाँच आता है। तो W कितना है दो सौ पचास गुणा ये है दो दशमलव पाँच, यानी ढाई गुना, ढाई सौ का ढाई गुना कितना हो जाएगा, तो ये आ जाएगा 625 किलो न्यूटन। ये वो किलो नहीं न्यूटन है केवल, 625 न्यूटन, क्योंकि ये न्यूटन में था ना 250, तो इसलिए 625 न्यूटन। यानी ये जो P है उस इस इस छड़ में जो तनाव आ रहा होगा ना इस समय 625 न्यूटन आ रहा होगा। यानी अगर छड़ की जगह हम खींचते तो 625 न्यूटन का बल लगाते तब खींचाता। अच्छा क्या होता यदि हम लोग यहीं से इसको ऐसे खींचे होते तो क्या कम ही बल में ये उठ जाता? अभी तो P 625 न्यूटन है, लेकिन ऐसे अगर हम सीधे खींचे होते ना P को तो कम बल में उठता। कैसे? तब तुमको P का, P की सीधे दूरी कितनी होती इससे, सीधे 16, तो तुम लिखते P गुणे 16 बराबर इधर W गुणा W की जगह पर माने W गुणा 20। अब यहाँ पर देखना तो P बराबर क्या आ जाता है यहाँ पे, W का वैल्यू 250 गुणा 20 बटा 16, यानी ये आपका पांच बटा चार है, यानी एक दशमलव दो पांच गुना है, तो पांच बटा चार का मतलब कितना हुआ आपका, यहाँ पे काट के निकालिए 250 गुणा ये पांच बटा चार, तो पांच बटा चार इसका सवा गुना दो सौ ढाई सौ हो जाएगा, इसका वन फोर्थ कितना होगा, छह चौका चौबीस, यानी वही आ, कितना हो जाएगा इसका? तीन सौ बारह दशमलव पांच के आसपास आएगा न्यूटन। यानी केवल इतना ही फोर्स लगाना पड़ता है। देखो मेरी कैलकुलेशन उतनी अच्छी नहीं है, तुम लोग कर लेना। तो यानी P केवल 312 न्यूटन ही लगाना पड़ता अगर सीधे लगाते तो। अच्छा ये क्वेश्चन का पार्ट नहीं था, क्वेश्चन में तो बस पूछा था कितना बल उपजेगा, हमारा आंसर हो चुका है। लेकिन यदि हम P को ऐसे लगाए होते ना तो केवल 312.5 न्यूटन में ही हमारा काम हो गया होता। चूंकि तिरछा लगाए तो यही सब नौटंकी है जो हो रहा है। तो क्या ये बात समझ में आई? बेल क्रैंक लीवर और उसका दो छोटा छोटा न्यूमेरिकल मैंने आपको करके दिखा दिया, ठीक है। अब हम लोग बात करने वाले हैं अगले अगले लीवर पे जो है compound Lever. जब हम एक चीज जानते हैं अच्छे तरीके से कि लीवर हमने क्यों बनाया, अगर हम पूछें कि ये सब लीवर क्यों बना रहा है, हम कम एफर्ट लगा के ज्यादा लोड उठाना चाहते हैं इसलिए हम लीवर बना रहे हैं। हम कम एफर्ट लगा के ज्यादा लोड उठाना चाहते हैं इसलिए हम लीवर बना रहे हैं, ये गारंटी है। समझ में आ रही बात ना? तो भाई कैसे किया जाए इसको, कैसे और ज्यादा इसको कम किया जाए, मतलब हम एक उंगली ऐसे चलाए और उधर जो है पत्थर का पत्थर उठ करके टूट जाए, लड़ जाए, भिड़ जाए, समझ रहे हैं बात को ना? यानी हम एक उंगली हल्की सी चलाएं और उधर पूरा पूरा विस्फोट हो जाए, इतना ज्यादा लोड हम उठा लें, खूब ज्यादा एक उंगली से लोड उठा सकते हैं। कैसे? लीवर का मैकेनिज्म ऐसा सेट करना पड़ेगा। उसके लिए करते क्या है, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे लूं कि भाई ऐसा कैसे संभव है, मैं कहूंगा देखो ऐसा करो, एक ऐसे लीवर लो, ठीक है ना, और यहां पे लगाओ फलक्रम, उठने ना पाए। अब यहां पर तुम लोड कितना उठा पाओगे डब्लू यहां पे, जबकि ये केवल 0.5 मीटर है, पॉइंट फाइव मीटर और ये यहाँ पे तीन मीटर है मान लो, तुमको यहाँ से कितना लोड लगा के खींचना पड़ेगा यहाँ पे, इधर कितना, मान लो मैं यहाँ पे केवल केवल यहाँ पे मैं उंगली से उंगली से ऐसे केवल आधा केजी का लोड लगा रहा हूँ। आधा केजी का लोड तो उंगली से लगा ही सकते हो, आधा केजीएफ का। आधा केजीएफ को हम लोग अगर बोलचाल में बोले आधा केजीएफ कितना होगा, तो होगा लगभग पांच न्यूटन का बल। पांच न्यूटन बहुत कम फोर्स हुआ, पांच न्यूटन का बल यहाँ लगाए तो जानते हो यहाँ कितना लोड उठ जाएगा, यहाँ कितना लोड उठ जाएगा बड़े आराम से इस जगह पर W बराबर कहोगे सर पांच गुणा तीन यानी पंद्रह होगा, तो इधर भी तो पंद्रह होना चाहिए सर, इधर तीस न्यूटन का लोड उठ जाएगा। कैसे? क्योंकि तीस गुणा जीरो दशमलव पांच करेंगे सर पंद्रह न्यूटन। मैं पांच न्यूटन लगा के यदि तीस न्यूटन उठा सकता हूं तो मैं क्या करूंगा और मेरे पास क्या रास्ता है? तो मैं करूंगा क्या कि अब इस लोड से एक और लीवर कनेक्ट करूंगा और मैं कहूंगा कि इसमें फलक्रम यहां लगाओ, यहां पे अब इधर बताओ ये कितना उठेगा। तो तुम कहोगे कि सर इसको अगर उठाना रहे तो फलक्रम इधर से ऐसे लगा दो, ऐसे लगा दो यहाँ पे, और कहोगे कि सर अब कितना, इसको अगर खींचेंगे हम लोग ऊपर तो ये पॉइंट ऐसे नीचे जाएगा, तो ये खैर ये लीवर का सही कंडीशन नहीं है, लोड को यहाँ लगा लीजिए, यहाँ पे मान लीजिए इस जगह पे लगा लेते हैं फलक्रम को, और यहाँ पे अब अगर या बल्कि लोड को यहाँ पर लगा लेते हैं। कहने का मतलब मेरा ये कहने का मतलब है कि एक लीवर हुआ और एक लीवर से दूसरा लीवर हमने एक और कनेक्ट किया, इसके लिए ये आयास का काम करेगा। देखो हमारे लिए हमने प्रयास कितना लगाया P1, लेकिन P1 से हम जो W लोड अब उठा रहे हैं ये उठाने का काम कर रहा है, ये उठाने का काम कर रहा है। इसी उठाने को यदि हम लोग जैसे उठा रहा है ये, इसी को हम किसी और बेल क्रैंक से या किसी और एक बेल क्रैंक लीवर ये मान लो हुआ, बेल क्रैंक बोलना जरूरी नहीं क्योंकि ये एक सीधी छड़ थी, ये इसकी एक आर्म है, तो मैंने इसको उठाओ और ये जो डब्ल्यू न्यूटन को उठाया ऊपर, इसको तुम अब प्रयास बना लो। मतलब हमने यहां से पांच न्यूटन लगाया, यहां से अब तो तीस न्यूटन उठ रहा होगा, तो क्यों ना इस रॉड पर ये प्रयास का काम करे, प्रयास मतलब तीस न्यूटन का काम करे। तो करेंगे कैसे हम लोग कि भाई सिंपल कोई कहीं से भी किसी आलम से किसी पिन से इसको जोड़ देंगे। अब पिन से जब जोड़ेंगे तो जब ये इसको ऐसे खींचेगा तो इस पर लगने वाला जो लोड होगा वो तो पहले से भी ज्यादा हो जाएगा, पहले से भी ज्यादा नहीं हो जाएगा। अगर इसकी स्थितियों को बदल दें तो स्थिति आपको एकदम समझ में आएगी। अगर हम लोग फलक्रम को यहाँ कर दें, यहाँ लोड कर दें, मान लीजिए डब्लू, तो कहेंगे सर ये डब्लू बीच में आ गया है तो ये सेकंड क्लास का है, परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि डायग्राम सही नहीं बनता ना। जब ये खींचा, जैसे हमने इधर खींचाया, ये इसको खींचा, तो जब ये इसको ऊपर ऐसे खींचेगा ऐसे, तो ये डब्लू भी तो उठेगा। अब हम डब्लू, क्योंकि प्रयास हमारा ये है, और हमारा फलक्रम दूसरा वाला यहाँ पहुंच चुका है, तो हम ज्यादा डब्ल्यू ऊपर उठा पाएंगे। तुम कैसे मेजन करो, अब हम तुम्हारा प्रयास तीस हो, मैं यहाँ पे लगाऊंगा पांच न्यूटन, ऐसे मैं यहाँ पे पांच न्यूटन लगाऊंगा, यहाँ तुरंत तीस न्यूटन लग जाएगा। और जब तीस न्यूटन लगा तो मान लो ये है तीन मीटर और यहां से पूरा है ये चार मीटर, ऐसा मान लो तुम, ठीक है ना, यहां से पूरा है चार मीटर। तुम कहोगे कि सर ये ऊपर वाला कैसा है, ये फर्स्ट क्लास का लीवर है, यानी क्लास फर्स्ट का, ये क्लास सेकंड का, क्योंकि इसमें फलक्रम बीच में है, इधर लोड है, इधर आयास है, यानी आपका एफर्ट है, इधर एफर्ट है, फलक्रम किनारे हट गया, लोड, ये सेकंड क्लास का लीवर है। तो मैं ये कहूंगा इसमें ये वाली भुजा बड़ी है, मैं कहूंगा कि यहाँ लोड कितना उठेगा डब्ल्यू। तो तुम कहोगे सर जब यहाँ तीस लग रहा है और ये दूरियां दोनों बची हैं तो ये P बराबर, तो अब अब ये W जो ऊपर खींच रहा था वो P के जगह पर तीस का काम करेगा। अब ये तीस से ऊपर खींचेगा, हम पांच लगाएंगे, इधर लगा सीधे तीस, इधर लगा तीस, और जब तीस इस पर लगा ऐसे ऊपर की तरफ, तो इसका मतलब हुआ कि ये W भी ऊपर उठेगा। और W कितना उठेगा, तो मैं कहूंगा कि तीस यानी प्रयास, प्रयास आ गुणा प्रयास भुजा यानी चार मीटर बराबर भार W गुणा भार भुजा। अब जब ये तीन है ये चार है, तो ये दूरी कितनी बची यहाँ से, एक मीटर बची, तो यहाँ से ये दूरी एक मीटर है, तो W गुणा एक, W लोड लगा तो लोड आर्म तो ये हुआ फलक्रम से लोड तक की दूरी, आप फलक्रम से ही एफर्ट तक की दूरी होती है ये। तो हम लोग यहाँ पर लिखे यहाँ तीस आ गुणा यहाँ सीधे हमने लिख दिया चार, तो यहाँ से W बराबर जब लिखेंगे तो आएगा 120 किलो न्यूटन। समझ रहे हो, W बराबर 120 किलो न्यूटन, पांच न्यूटन का बल यहीं खड़े खड़े केवल पांच न्यूटन का बल ऐसे मैंने लगाया, तुरंत वो पांच न्यूटन इसको बनाया तीस, और उसी से तुरंत यहां से W उठ गया 120 किलो न्यूटन। इसका अर्थ समझे तुम क्या हो रहा है? इसका अर्थ बहुत सरल है कि हम लोग लीवरों का यदि ऐसा संयोजन कर दें, ऐसा व्यवस्था करें बड़ी बड़ी मशीनों में, तो हम लोग बहुत कम एफर्ट के साथ बहुत ज्यादा लोड को आसानी से क्या कर सकते हैं, उठा सकते हैं। पांच न्यूटन समझते हो, केवल पॉइंट फाइव केजी के आसपास का फोर्स है, और जबकि ये 120 न्यूटन, ये 12 किलो का लोड है। 12 किलो को लोड को उठाने के लिए मैं केवल उंगली ऐसे चला दूंगा, ये उठ जाएगा। तो अब हम लोग बात कर ही लेते हैं फाइनली किसके बारे में, किसके बारे में। इसको मैंने समझा पूरा दिया, अब इसी को एज ए डेफिनेशन मैं आपको समझा दे रहा हूं। हम लोग बात कर लेते हैं किसके बारे में, compound लीवर के बारे में। compound लीवर यानी हम लोग इसको लिख सकते हैं कि जब कई लीवर, पहले इंग्लिश में सुन लीजिए उसके बाद हिंदी में समझाता हूं। It is a combination of more than one simple lever, मतलब यह एक कॉम्बिनेशन, यानी एक कॉम्बिनेशन का मतलब क्या होता है भाई, आ, कॉम्बाइन करने का मतलब होता है संयुक्त करना, कॉम्बिनेशन मतलब तो समझो जुड़ाव, एक तरीके से कई चीजों को मिलाना। It is a combination of more than one simple lever and it is used to increase the mechanical advantage. देखो मैकेनिकल एडवांटेज कितना बढ़ गया था, याद करो पहले लीवर में मैकेनिकल एडवांटेज, यानी अगर देखा जाए पहले लीवर में तो 30 किलो न्यूटन उठा था, तो कहोगे सर W बाई पी यदि हम लोग लगाएं तो 30 बटा कितना है 0.5, सॉरी 30 बटा 5, 30 बटा 5 लगाएं 30 उठाएं तो W और लगाया गया, यानी मैकेनिकल एडवांटेज केवल 6 है। हम लोग मैकेनिकल एडवांटेज ज्यादा से ज्यादा चाहते हैं, तो उसके लिए हम लोग लास्ट में यदि देखें दोनों को जोड़ने पे तो लास्ट में उठा 120, तो उठाया गया 120, लगाया गया 5, मैकेनिकल एडवांटेज बताइए कितना हो गया, ये मैकेनिकल एडवांटेज कितना, सॉरी ये 60 नहीं होगा, सॉरी सॉरी ये होगा 24, यानी आपका मैकेनिकल एडवांटेज कितना हो गया, जो पहले 6 था एक लीवर से, जब दो लीवर को कनेक्ट किया गया तो मैकेनिकल एडवांटेज 24 हो गया। यानी अब इसकी पहले समझ गए तो अब परिभाषा देना आसान रहेगा। compound लीवर क्या होता है, it is a combination of, पहला लाइन में लिख रहा हूं, it is a combination of, combination of, combination of more than, more than, more than one simple lever, simple lever, simple lever का ही एक पार्ट बेल क्रैंक है, बस उसकी बनावट अलग है, ठीक है ना। मैंने बोला कि it is a combination of more than one simple lever and, and is used, and is used to increase, to increase mechanical advantage, mechanical advantage, और इसका प्रयोग मैकेनिकल एडवांटेज को बढ़ाने के लिए किया जाता है। किसके अंदर? मैकेनिकल एडवांटेज को बढ़ाने के लिए किया जाता है। अगर इसी को सेंटेंस को और मैं, it is used to increase the mechanical advantage of complicated machines, complicated machines, complicated machines, यानी बहुत ही उल्टी सीधी मशीनों में, जटिल मशीनों के अंदर मैकेनिकल एडवांटेज को बढ़ाने के लिए संयुक्त लीवरों का प्रयोग किया जाता है, जिसको हम लोग compound लीवर कहते हैं, जिसको हम लोग compound लीवर कहते हैं। So that minimum effort is required to raise the given load. इसी, इसी को पहली बात, दूसरा it so that, so that minimum, minimum, so that minimum, minimum effort, effort is required, required to, to raise, यानी to raise given, given load. यानी यानी मैं कह रहा हूं कि यह लीवरों का ऐसा संयुक्त प्रणाली है या संयुक्त बनावट है जिसमें मैकेनिकल एडवांटेज बहुत ज्यादा बढ़ जाता है मशीनों के अंदर और कम से कम एफर्ट में हम ज्यादा से ज्यादा क्या कर सकते हैं, लोड को उठा सकते हैं। बात समझ में आ रही ना? तो मैंने इसकी रूपरेखा पहले ही बनाई थी, फिर से मैं आपको यहाँ पर बना के दिखा दे रहा हूँ उसी चीज को कैसे मैंने बनाया था। आपको यहाँ पर ऐसे बनाइएगा compound लीवर को, compound लीवर को ऐसे बनाइएगा, यहाँ पे इनको हमने आपस में कनेक्ट कर दिया। यहाँ पर हमने, यहाँ पर हमने लगाया प्रयास, यहाँ पर हमने प्रयास P लगाया और यहाँ पर हमने फलक्रम मान लीजिए यहाँ पे लगाया, फलक्रम यहाँ पे है इसका। अब यहाँ पे फलक्रम इस जगह पे लगाया गया है, यहाँ पे, यहाँ पर लोड जो है W इस जगह पे लगा हुआ है, मान लीजिए यहाँ पे, यहाँ पर लोड W इस जगह पे लगा, लोड W। तो इस केस में हम लोग इसी से हम लोग कुछ प्रूफ भी कर लेंगे, देखेंगे कैसे। असल में तुम अगर अलग अलग पाओ ना, अलग अलग तुम पाओगे, जैसे इसी इसी को मैं प्रूफ कर सकता हूं इसी को कि मैकेनिकल एडवांटेज पहले छह था, बाद में चौबीस हो गया। अच्छा, अलग अलग का मैकेनिकल एडवांटेज कितना है, तो तुम अगर पाओगे कि अलग अलग का मैकेनिकल एडवांटेज कितना है ना, तो अगर इस केवल अकेले इस लीवर का सोचो कि मैकेनिकल एडवांटेज कितना है, तीस लगा के W कितना उठाए हो, एक सौ बीस, तीस लगा के, तो तुम कहोगे, मैं एग्जांपल दे रहा हूं अभी समझाता हूं, तीस लगा के W, इसका अकेले का मैकेनिकल एडवांटेज छह है, लेकिन अगर इसको भूल जाओ तो यहां पर तुमने तीस लगाया और एक सौ बीस उठा, इसका मतलब एक सौ बीस बटा तीस इसका मैकेनिकल एडवांटेज चार है। तो अगर पूरे का मैकेनिकल एडवांटेज देख रहे हो तो चौबीस है, तो असल में ये इन्हीं का क्या है, गुणा है। पहले का मैकेनिकल एडवांटेज गुणा दूसरे का मैकेनिकल एडवांटेज, यही होता है कुल पूरे compound का मैकेनिकल। ऐसा मत करना कि mechanical advantage of combined system बराबर पहले का मैकेनिकल एडवांटेज प्लस दूसरे का, प्लस नहीं करना है। पहले का मैकेनिकल एडवांटेज छह है, दूसरे का चार है, तो छह चार दस नहीं होगा, बल्कि पूरे का कितना हो जा रहा है, चौबीस, यानी इनका गुणा हो रहा है। तुम देख भी लो, पहले का मैकेनिकल एडवांटेज छह है, दूसरे का चार है, केवल दूसरे का तीस लगा के एक सौ बीस उठाया, तो अगर दोनों के मैकेनिकल एडवांटेज का गुणा कर रहे हैं तो टोटल का मैकेनिकल। ऐसे भी समझ सकते हो कि अगर भारों से छोड़ दो, W बाई पी तो होता ही है, लेकिन एफर्ट मैकेनिकल एडवांटेज क्या होता है, effort arm by load arm, ये भी तो होता है ना। एफर्ट आर्म कितना है, तीन मीटर यहाँ पे, और लोड आर्म कितना है, पॉइंट फाइव, तो तीन बटा जीरो दशमलव पांच करोगे तो आएगा छह। इसी तरीके से यहाँ देखो एफर्ट आर्म कितना है यहाँ पे, एफर्ट आर्म मतलब पी से लेकर के इसकी तक की दूरी चार, और यहाँ पर लोड आर्म कितना है यहाँ से यहाँ तक, तो लोड से एफर्ट तक यहाँ तक की दूरी यानी एक, तो यानी ये आया चार बटा एक, यानी ये आया चार, तो इसका छह इसका चार और गुणा कर दोगे तो आ जाएगा क्या, चौबीस। यानी मैं ये कहना चाहता हूं मैकेनिकल एडवांटेज बड़ी तेजी से बढ़ता है जब हम compound लीवर का यूज करते हैं। तो किसको किसको अब ये समझ में आ गया है कि सर लीवर यदि सही से बन जाए।
बहुत भारी भारी लोड को बड़ी आसानी से उठाया जा सकता है, बहुत कम लोड लगा। समझ रहे हो क्यों, कैसे? इसी तरीके से यहाँ पर मैं अब इस पॉइंट को, फलक्रम को मान लीजिए, इसको हमने F1 मान लिया, इस फलक्रम को, इस फलक्रम को F2 मान लिया। यहाँ पर A इस पॉइंट को मान लिया, इस पॉइंट को F1 माना ही हूँ, इसको F2, ये B हो गया, ये C हो गया, और D पॉइंट पर लोड लगा हुआ है और इसको F2 माना ही हूँ। तो मैं यहाँ पे सीधे सीधे कह सकता हूँ यहाँ पे कि भाई जैसा ये स्थिति अभी हमको दिख रही है, दो लीवर कनेक्टेड है इससे, एक ए बी लीवर है, एक आपका सी एफ टू लीवर है, यानी ए बी लीवर हुआ, एक सी एफ टू लीवर हुआ, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक पूरी लंबाई मैं ले रहा हूँ। एक चीज यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इसी केस में हम लोग सीधा सीधा बात करते हैं, तो ये तो समझ में आ गया ना कि इसकी परिभाषा क्या है। अब इससे हम लोग कुछ चीजें प्रूफ करते हैं। कैसे? हम लोग देख रहे हैं कि जो जैसा सिस्टम हम लोग को दिया गया है ना, उसमें जैसा कहा गया है वो P गुणा ए एफ वन, P गुणा P गुणा ए एफ वन, ये क्या है? P है आयास भुजा, ए एफ वन है आयास, अब आयास मतलब P जो है वो है एफर्ट और ये एफर्ट आर्म, ठीक है ना, बराबर क्या हो जाएगा उधर, तो मैं कह सकता हूं कि वहां पर लोड यदि मान लो इस जगह पर, इस जगह पर लोड का कोई वैल्यू हो, माने कोई एफर्ट एक लग रहा हो यहाँ पे, सपोज करो कि आर लग रहा है, तो आर इधर होगा तो आर इस पर, इस पर भी नीचे की तरफ आर, अगर भाई हम इसको खींचेंगे तो आर इसको क्या करेगा, ऊपर की तरफ खींचेगा, तो आर इसको ऊपर की तरफ खींचेगा, ऐसे कि भाई हम इधर खींचेंगे तो आर ऊपर उठेगा, और उठेगा तो आर इसको ऊपर क्या करेगा, उठाएगा। जैसे हम इसको खींचेंगे तो ये पूरा ऊपर जाएगा ना सिस्टम, और ये पूरा ऊपर खींचेगा इसको, और ऊपर खींचेगा तो ये डब्ल्यू भी जो इसके साथ जुड़ा हुआ, यहाँ पे देखो फिक्स है, डब्ल्यू तो उठ ही जाएगा, ये उठने वाली चीज है, ये फिक्स है, ये भी फिक्स है। मैं यहाँ क्लिक करूंगा ये उठेगा, इसको उठा देगा डब्ल्यू को। तो मैं कह रहा हूं वहां पर जो जनरेट हो रहा है वो आर है, मतलब आर फोर्स वहां बन रहा है। तो मैं ये कह रहा हूं कि मैं पी यहां लगा रहा हूं ए एफ वन, और वहां से मैं लिख रहा हूं कि आर इंटू मैं लिख रहा हूं बी एफ वन, यही तो हुआ। यानी ये ए एफ वन क्या है, ये एफर्ट आर्म है, बी एफ वन क्या है, लोड आर्म है। यानी यहां से यदि हम लोग आर बराबर निकालें कि आर कितना होगा आर, तो मैं लिखूंगा पी गुणे A F one by B F one, R बराबर A F one by B F one into P, ये होगा आर के बराबर। मान लेते हैं हम इक्वेशन नंबर एक है, ठीक है ना। ये किसके लिए था, ये ए बी लीवर के लिए था, यानी इसको हम लोग लिख सकते हैं for for A B lever, A B lever, ये ए बी लीवर के लिए था, ठीक है ना।
अब नीचे फॉर हमने लिखा फॉर ये वाला लीवर कौन सा, C F two, C F two lever, यानी नाम तुम कुछ भी रखो यार, मैं अजीब रखा हूं तो कोई दिक्कत नहीं, मैं इसलिए रटी रटाई चीज नहीं समझा रहा हूं ना, मैं अपने से चीजें लेता हूं, इस वजह से नाम कई बार इधर उधर हो सकते हैं, परेशान मत होना, मैं किताबी भाषा में एकदम नहीं पढ़ा रहा हूँ, किताब से काफी हट के चीजें मिलती भी हैं और मिलती रहेंगी भी, ताकि तुम कुछ भी मानो कुछ भी करो, रटो मत, समझ में सब आ जाएगा। फिर हम लोग कह रहे हैं कुछ यहाँ पर देखिए नीचे वाले लीवर के लिए यदि बात करें तो उधर लगा आर और आर गुणा ये पूरा सी से एफ टू की दूरी, यानी आर गुणा हम कह सकते हैं सी एफ टू, ये आर किसका है, ये तो एफर्ट एक तरीके से काम किया ना, अब बराबर होगा ये डब्लू, डब्लू जो लग रहा है गुणा यहाँ पे D F two, D F two, यही ना होगा, यानी यहां से आर बराबर यदि लिखें तो डब्लू गुणा D F two by C F two, यही ना, यानी हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि दोनों आर जो है, ये इक्वेशन नंबर दो मान लो, अब दोनों आर आपस में बराबर है, from equation one and two, from from equation equation one and two, दोनों आर आपस में बराबर हैं कि नहीं, बस इतना बता, दोनों आर आपस में बराबर हैं कि नहीं, तो मैं कहूंगा कि चलो भाई दोनों आर बराबर हैं तो ये इसके बराबर होगा, यानी मैं लिख सकता हूं कि P A F one by B F one बराबर होगा W D F two by C F two. हो रहा है कि नहीं हो रहा है? यही तो हो रहा है भाई, ये भी बराबर होगा क्योंकि दोनों आर ही आ रहा, यही चीज ना हो रहा है। तो इससे हम लोग का क्या निकल के आया, अब यहां से यदि W बाई पी हम लोग लें, हम लोग यहां लेने क्या जा रहे हैं, W बाई पी को नीचे भेज दिए, तो इधर क्या बचा, कह रहा है ए पी को नीचे भेजें तो A F one by B F one, ये तो ऐसे ही रह रहा है A F one by B F one, लेकिन इधर वाला C F two by D F two. अब तुम ध्यान देना जरा यहाँ पे, A F one by B F one क्या है, A F one by B F one, इसमें ये एफर्ट आर्म है, ये आपकी लोड आर्म है या वेट आर्म है, वेट आर्म, और यहाँ पे सी सी से लेके एफ टू तक की दूरी, सी एफ टू को हम लोग कह सकते हैं, सी एफ टू को हम लोग कह सकते हैं एफर्ट आर्म है, और डी एफ टू को कह सकते हैं लोड आर्म। दूसरे केस में पहले लीवर का असल में ई ए अपॉन डब्ल्यू ए, यानी हम लोग कह सकते हैं कि ये A F one by B F one, ये कहीं ना कहीं ये कहीं ना कहीं A F one by B F one ये शो कर रहा है किस चीज को, ये पहले लीवर का मैकेनिकल एडवांटेज शो कर रहा है, क्योंकि अरे भाई आयास भुजा और लोड मतलब effort arm upon load arm, mechanical advantage of first lever है ये, फर्स्ट लीवर, और गुणा दूसरा वाला क्या शो कर रहा है, C F two, C F two यानी फिर effort arm upon D F two load arm, यानी effort arm C F two upon D F two load arm. मैं फिर से कहूंगा ये भी मैकेनिकल एडवांटेज है of second lever, second lever, lever अब बराबर है W by P, W by P. W क्या था, अंतिम भार जो उठाया गया था इस compound Lever से, और P क्या था, जो एफर्ट लगाया गया था। यानी मैं कह सकता हूं सीधे से कि भाई ये mechanical advantage of compound lever है, यानी यहां से मैं लिख सकता हूं इसलिए, इसलिए mechanical, mechanical advantage of, advantage of compound lever, compound lever is equal to, मैं यहीं से प्रूफ करके लिख रहा हूं, is equal to mechanical advantage of first lever, mechanical advantage of second lever, या फिर आप जितना लिख सकें, जितना लीवर होगा सबका गुणा होता जाएगा। Mechanical advantage of first lever अब multiplied by mechanical advantage of second lever, second lever. ये परिभाषा याद रखिएगा कि जब कई लीवर compound करके कनेक्ट किए गए हों तो सभी लीवर का मैकेनिकल एडवांटेज का आपस में गुणा करिए तो पूरे लीवर का मैकेनिकल एडवांटेज आपके सामने आ जाएगा। कम, अच्छा कितना गुना ज्यादा फर्क पड़ जा रहा है, कितना गुना ज्यादा फर्क पड़ जा रहा है, आप इसी से अंदाजा लगा लीजिएगा। इसी चीज को हमने, इसको मैंने समझा तो दिया पूरा, लेकिन कितना समझ में आया आपको इस चीज से, थोड़ा यहाँ देख लीजिएगा। यहाँ पर सीधे आपको ये देखिए व्हील का क्वेश्चन है, आगे कराऊंगा अभी नहीं। ये सिंपल आपको इसमें मैंने उठा लिया था बुक से ही आपके। सिंपल देखिए, यौगिक लीवर यानी compound Lever को बोला गया है दो या अधिक सरल बेल क्रैंक, सरल बेल क्रैंक यानी बेल क्रैंक बोलो, देखो एक बेल क्रैंक और दूसरा बेल क्रैंक compound है, कहने कि अधिक सरल बेल क्रैंक लीवरों को, बेल क्रैंक बोलो या सिंपल बोलो, बात एक ही है, संयोजित करके देखो कंबाइंड, कॉम्बिनेशन का मतलब संयोजन, कॉम्बिनेशन मतलब होता है संयोजन, जो अभी भूल गए थे ना हिंदी हम लोग, हम कह रहे हैं दो या दो से अधिक सरल लीवरों को संयोजित करके यौगिक लीवर बनाया जाता है। इसका एक रूप दिखाया गया है चित्र तीन दशमलव तीन सात अगर होगा तो। इसका उपयोग अनेक जटिल यंत्रों विन्यासों में अधिक लीवर लाभ के लिए किया जाता है। अधिक लीवर लाभ का मतलब ज्यादा, कम से कम एफर्ट में ज्यादा ज्यादा लोड। यौगिक लीवर का लीवर लाभ यानी mechanical advantage of compound lever is equal to पहले लीवर का लीवर लाभ, फर्स्ट वाले का लीवर लाभ मतलब मैकेनिकल एडवांटेज बेसिकली, और दूसरे लीवर का गुणा तीसरा गुणा चौथा डॉट डॉट छोड़ दिया है। अब एग्जाम्पल के तौर पे बोला चित्र में दिखाए गए एक यौगिक लीवर, compound Lever द्वारा 20 न्यूटन का बल लगाने से, यानी 20 न्यूटन का बल P बराबर कितना लगाना है, 20 न्यूटन का बल लगाने से कितना भार उठाया जा सकता है और लीवर का लाभ भी ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन भी एक लगे हाथ हम लोग यहीं पर सॉल्व कर देंगे। क्या कह रहा है हम लोग से क्वेश्चन में, तो 20 न्यूटन का बल लगाना है भाई, बहुत सिंपल है। यहाँ पे लगा 20, मैं इसको ऐसे ही सॉल्व कर दूंगा। यहाँ पे लगा भी, देखो ये 60 है ये 10 है, तो यहाँ पर ये बताओ Q कितना हो जाएगा, जब तुम P लगाओगे 20 तो Q कितना हो जाएगा, तो तुम जानते हो यहाँ पे सोल्यूशन में बहुत सिंपल तरीके से लिखा जाएगा। सोल्यूशन में लिखोगे P गुणा ये दूरी है 60 सेंटीमीटर बराबर होगा Q गुणा यहाँ पर हो जाएगा ये दूरी 10 सेंटीमीटर, तो यहाँ से Q बराबर जो आ जाएगा, P बोला है कि 20 न्यूटन लगाने पे, यानी 20 न्यूटन का बल लगाने पे, तो P 20 है तो Q बराबर कितना हो जाएगा 20 गुणा 60, अब बटा नीचे क्या हो जाएगा 10, यहां से काटोगे तो 20 छका 120 क्या न्यूटन Q हो जाएगा। क्यों ना 120 लगा, यानी ये जो देखो ये उठ जाएगा तो यहां से Q का वैल्यू आ गया कितना 120 न्यूटन। अब यहाँ 120 लग रहा है, देखो अब यहाँ पे लोड कितना उठेगा, तो मैं कहूंगा यहाँ पे नाउ नाउ अब दूसरे पार्ट में Q 120 आया, तो अब Q गुणा Q गुणा, अब हम देखो ये एफर्ट आर्म कर रहे हैं पूरा, तो ये 55 और 15 70 हो गया, यानी Q गुणा 70 बराबर हो जाएगा W गुणा कितना हो जाएगा यहाँ से 15 15। यहां से यदि सॉल्व करोगे तो Q बराबर क्या आएगा बताओ, यहां से तो Q 70 को नीचे भेज देना, सॉरी यहां से W बराबर निकालना, Q तो पता ही है हम लोग, ये 15 है, W बराबर जो आ जाएगा 70 बटा 15 गुणा Q का वैल्यू, Q कितना आया है 120, यानी 15 आठे 120, 7 बटे छप्पन, यानी 560 न्यूटन का बल, 560 न्यूटन का बल तुम आसानी से उठा सकते हो केवल 20 न्यूटन का बल लगा करके। 560 न्यूटन का बल लग, उठा सकते हो केवल, केवल कितना लगाए थे यहाँ 20 न्यूटन, उठाए कितना 560 न्यूटन। देख लो 2 किलो लोड है ये, 20 न्यूटन मतलब 2 किलो लोड लगा के 56 किलो लोड उठाया गया है केवल लीवर की मदद से। बात सुना रही ना, किलो मैं कैसे बोल दे रहा हूं, जैसे एक केजी में लगभग 9.81 न्यूटन या 10 न्यूटन होता है। एक केजी या फोर्स में लगभग 10 न्यूटन या 9.81 न्यूटन होता है, मैं पहले ही बता चुका हूं, तो मैं इसीलिए बोल दे रहा हूं, 10 से डिवाइड करके बोल दे रहा हूं। तो ये न्यूटन में फोर्स है, इसलिए तुमको बोलता हूं ना, कई बच्चे न्यूटन देख के डर जाते हैं, ये नहीं समझ में आता कि सर ये कितना हुआ। तो मैं बार बार बोलता हूं कि देखो 20 न्यूटन कुछ होता नहीं है, 2 किलो।
तो तुम अब अब दो किलो लोग ज्यादा समझ पा रहे हैं, हाँ दो किलो तो हम जानते हैं कितना होता है। अब वहीं बोल दो सात सौ न्यूटन, अरे सर बड़ा ज्यादा हो गया, अरे सत्तर किलो है तुम्हारा वजन है। तो इससे ना रिलेटेबल लगता है। और तुमको यदि मेरा ये स्टाइल पसंद आ रहा हो कि मैं चीजों को सरल भाषा में, जैसे मुझे जरूरत नहीं थी बीस को दो किलो बोलने की, मैं क्यों बोला, क्योंकि तुम जुड़ पाओ, तुम्हारे आसपास वो चल रहा है दो बीस किलो न्यूटन, बीस न्यूटन, अच्छा न्यूटन अलग है, किलो का मतलब हजार और लगा लेना, जब भी न्यूटन के आगे के लगाओ तो हजार और लगा लेना। यानी तुमको ये समझ में आया, केवल यही पूछा था कि कितना लोड उठाया जा सकता, नहीं लीवर का लाभ भी, यानी मैकेनिकल एडवांटेज जब पूछेगा तो जब उठाए हैं 560 और डिवाइडेड बाई लगाए थे 20, तो अब बताओ ये हुआ 28, इसका लीवर लाभ कितना हुआ, मैकेनिकल एडवांटेज 28। ओके सर ऐसे 28 आ गया, डायरेक्ट लोड अपॉन एफर्ट, हाँ ठीक है 28। अगर इससे निकालना होता तो भुजाओं से, तो ये भुजा बटा ये भुजा पहले होता, यानी 60 बटा दस, तो पहला होता 60 बटा दस, तो इसका मैकेनिकल एडवांटेज के दो फार्मूला है ना, एक तो लोड अपॉन एफर्ट से होता है, दूसरा होता है इससे एफर्ट आर आपका लोड आर. तो पहले लीवर का निकालते हैं तो साठ बटा दस यानी कितना हुआ छह। और दूसरे वाले का जरा देखो, इसका दूसरे वाले का तो वो है एफर्ट आर्म पचपन से लेके यहाँ तक कितना तक है, देखो एफर्ट आर्म यहाँ से फलक्रम तक की दूरी यानी सत्तर, तो पहले पहले लीवर का हो गया साठ बटा दस, दूसरे का हुआ सत्तर आ बटा देखो लोड आर्म पंद्रह, करोगे ना तो अपने आप अट्ठाईस आएगा। अब करके देख लो, ये हो गया सात, यहाँ से कटा तो पंद्रह चौका साठ, ये सात आ गया, ये चार आ गया, सात चौका अट्ठाईस, ऐसे भी आ गया। क्योंकि हमने क्या किया, एक लीवर का लिया है मैकेनिकल एडवांटेज, दूसरे लीवर का लिया है, दोनों का गुणा किया अट्ठाईस आ गया। समझ में आ रही बात? यानी मैंने compound Lever भी आपको समझा दिया। अभी न्यूमेरिकल और लगेंगे, अभी लीवर खत्म हुआ है, अभी तुम ध्यान दोगे तो अगर मैं सिलेबस दिखा दूं तुमको तो खत्म के नाम पे केवल लीवर खत्म हुआ है अभी। अभी लीवर देखो, लीवर में क्या था आपका, यहाँ पे याद करो, लीवर में सिंपल एंड compound दोनों खत्म हो गया, कंसेप्ट खत्म हो गया, न्यूमेरिकल और लगेंगे अभी अभी, लेकिन जितना लगाया हूं ना उससे उससे अगर तुम प्रैक्टिस करोगे तो बहुत सारा लगा लोगे उसी बेसिस पर। अभी steel yard, safety valve और रिएक्शन वाला हो चुका, अभी ये दो टॉपिक इंपॉर्टेंट बचे हैं, मैंने इसमें बेल क्रैंक भी आपको बता दिया। उम्मीद करता हूं कि क्लास आपको समझ में आई होगी बढ़िया तरीके से। एक बार रिवाइंड कर लेते हैं क्लास को, हमने क्या क्या देखा, बेल क्रैंक लीवर का पूरा मैकेनिज्म और कैसे अच्छा रहता है इसका यूज करना, वो भी मैंने समझाया। उसके बाद मैंने बेल क्रैंक पर एक न्यूमेरिकल, फिर दूसरा न्यूमेरिकल, फिर हमने आपको compound Lever को पूरा ओवरव्यू दिया, फिर उसके बाद हम लोग बात कर रहे हैं compound Lever को डिटेल में, और ये देखा कि पूरे compound Lever का लीवर जो मैकेनिकल एडवांटेज होता है वो दोनों के मैकेनिकल एडवांटेज के मल्टीप्लीकेशन के बराबर होता है। उसके बाद ये मैं अभी बाद में कराऊंगा, व्हील वाला है। उसके बाद वैगी compound lever को पूरा हमने डिफाइन करके उसका एक न्यूमेरिकल भी लगा लिया। आई होप क्लास आपको पसंद आ रही है। पसंद आ रही है तो फटाक से लाइक का बटन दबा दीजिए, मुझे मजा आएगा। कमेंट प्यारा सा डालिए ताकि लगे कि हाँ मैंने पढ़ाया तो मेरी बातें आप तक पहुंच पाई। कमेंट्स मोटिवेट सच, पैसा नहीं मिलता। पैसा जब तुम खरीदते हो ना कोर्स एप्लीकेशन पे तब पैसा मिलता है। यूट्यूब से कुछ बच्चों को लगता है बहुत पैसा मिलता है सर को, गलत। कभी यूट्यूबर से पूछो कि इतने व्यूज पर क्या पैसा मिलता है। हम लोग के मिलियन मिलियन सब्सक्राइबर नहीं है और ना हो पाएंगे। पॉलिटेक्निक के उतने बच्चे ही नहीं है, कहाँ होंगे बताओ। मिलियन सब्सक्राइबर पॉलिटेक्निक में नहीं होते हैं, वो गाने वाले चैनल, इन सब चैनल पे, कॉमेडी वाले पे होते हैं। तो तुम लोग का प्यार ही है और थोड़ा पैसा जो एप्लीकेशन पे मिलता है उससे खर्चा चलता है। यूट्यूब पे केवल फ्री सेवा चलती है, हम लोग को कोई पैसा नहीं मिलता। दीजिए इजाजत, धन्यवाद।